Hello students, let's continue with the chapter number 3, Fiber to Fabric, and here we have the last topic which is silk from animals. कैसे हम सिल्क को ऑब्टेन करते हैं एनिमल से? तो सबसे पहले स्टूडेंट समझ लेते हैं कि सिल्क होता क्या है। तो सिल्क जो होता है वो एक नेचुरल प्रोटीन फाइबर होता है जो ऑब्टेन किया जाता है सिल्क वॉर्म से and can be used as textile fibre, जिसका यूज़ किया जाता है टेक्सटाइल डिपार्टमेंट में टेक्सटाइल फाइबर को बनाने में, राइट right? तो सिल्क वॉर्म यानी सिल्क का एक कीड़ा होता है जिसको नाम दिया है सिल्क वॉर्म, जिसे हम कैटरपिलर भी बोलते हैं। तो सिल्क एक नेचुरल प्रोटीन फाइबर है जो ऑब्टेन की जाती है सिल्क वॉर्म से और इसका आ, क्या काम होता है, इसको टेक्सटाइल फाइबर बनाने में इसका काम किया जाता है। और स्टूडेंट्स जो सिल्क होती है ये अलग-अलग तरीके की होती है और इसको प्रोड्यूस करते हैं different types of silk worm. तो जैसे यहाँ पर kosa silk, tussar silk and muga silk है and they are produced by the various type of silk moth. ये प्रोड्यूस की जाती है अलग-अलग तरीके के सिल्क मोथ से। And one of the common type is mulberry silk moth. यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि बताइए जो common type of silk moth है वो कौन सा होता है, वो होता है मलबरी सिल्क मोथ। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है कि इसे मलबरी सिल्क मोथ क्यों कहा, कहा जाता है, क्योंकि जो सिल्क का खाना होता है, फूड होता है, ये मलबरी लीव्स होते हैं। तो यहाँ पर ये पूछ लेते हैं कि बताइए सिल्क क्या खाती है या किस पर रहती है, तो ये मलबरी ट्रीज पर रहती है और इसका फूड होता है मलबरी लीव्स, राइट। अब समझ लेते हैं डेवलपमेंट कैसे होती है सिल्क मोथ की। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स फोर स्टेजेस होती हैं सिल्क मोथ प्रोड्यूस होने के, यानी कि डेवलपमेंट जो सिल्क मोथ की होती है चार स्टेजेस में होती है। तो होता क्या है कि जब फीमेल सिल्क मोथ, जब फीमेल सिल्क मोथ लेग को आ, मतलब यहाँ पर लेज करती है, कुछ एग प्रोड्यूस करती है, जब सिल्क मोथ, जो फीमेल सिल्क मोथ होती है वो अंडे जब देती है तो वो अंडे क्या होते हैं, वो अंडे कन्वर्ट होते हैं सिल्क वॉर्म में। जब वो अंडे टूटते हैं, हैच होते हैं, तो क्या बन जाता है, सिल्क वॉर्म। और इसे हम लार्वा भी बोलते हैं और इसको कैटरपिलर भी बोला जाता है। इसके तीन नाम हैं, कैटरपिलर भी कहा जाता है, लार्वे भी बोला जाता है और सिल्क वॉर्म भी बोला जाता है। तो ये ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे, हमारी बुक में तीनों नाम हैं। तो ये क्या है, सिल्क वॉर्म, लार्वे, कैटरपिलर और इसको इस तरह से तीनों नाम में से कोई भी नाम आप बोल सकते हो। तो लेज किए सिल्क मोथ ने, फीमेल सिल्क मोथ ने अंडे दिए और वो हैच हुए, टूटे और उसमें से सिल्क वॉर्म निकला। और सिल्क वॉर्म ने फर्दर क्या किया स्टूडेंट्स, जो सिल्क वॉर्म होता है यह एक प्रोटीन फाइबर निकालता है और वो इस तरह से अपनी तरफ एट की शेप में वो फाइबर को प्रोड्यूस करता है, जिसे हम प्रोटीन फाइबर्स बोलते हैं, राइट। तो इस तरह से प्रोड्यूस करते करते ये एक शील्ड सी प्रिपेयर कर लेता है अपने चारों तरफ। इसके चारों तरफ एक शील्ड सी बन जाती है, आप यहाँ देख पा रहे हैं और जो ये शील्ड होती है इसे बोला जाता है कोकून, राइट। और इस, इसके अंदर क्या होता है, प्यूपा होता है, यानी कि जो कोकून है एक कवरिंग है और सिल्क वर्म कन्वर्ट हो जाता है फिर प्यूपा में। और जो ये कोकून है, फिर कोकून जब ब्रेक होता है, हैच होता है, टूटता है, तो ये कन्वर्ट हो जाता है सिल्क मोथ में। तो इस तरह से साइकिल चलती रहती है और ये होती है life history of silk moth. अब स्टूडेंट्स हमारे पास क्वेश्चन आता है कि सेरिकल्चर क्या होता है। तो सेरिकल्चर होता है कि rearing of silk worm to produce raw silk is called sericulture. तो यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि सेरिकल्चर क्या है। रियरिंग मतलब पालना, सिल्क वॉर्म का पालन करना, यानी कि सिल्क वॉर्म जब को सिल्क वॉर्म को जो फार्मर रियर करते हैं, पालते हैं, तो और पालते किस लिए हैं, सिल्क प्रोड्यूस करने के लिए, रॉ सिल्क प्रोड्यूस करने के लिए। तो इस प्रोसीजर को क्या कहा जाता है, sericulture. And in this process silk worm are reared at appropriate temperature and humidity to get silk thread from cocoon. तो ये कहाँ पाला जाता है, जब फार्मर इसको पालते हैं तो एक अप्रोप्रिएट, एक हाइजीनिक कंडीशन में पालते हैं, वहाँ पर एक अप्रोप्रिएट टेम्परेचर दिया जाता है, ह्यूमिडिटी दी जाती है, ताकि सिल्क थ्रेड ऑब्टेन कर लिया जाए, किससे, कोकून से। अब देख लेते हैं प्रोसेस हमारा, कैसे सिल्क को ऑब्टेन किया जाता है कोकून से, ये भी क्वेश्चन बनता है। तो कोकून्स आर कलेक्टेड, कोकून्स को कलेक्ट कर लिया जाता है and left under the sun, और उसको या तो सन के नीचे रख लिया जाता है या उसको बॉईल कर लिया जाता है, separating out the silk fibre, और बॉईल करके सिल्क फाइबर को अलग कर लिया जाता है। After that reeling of silk is done. इसके बाद रीलिंग प्रोसेस होता है, क्योंकि सिल्क फाइबर को ऑब्टेन कर लेना, राइट। तो रीलिंग, रीलिंग मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा कि मम्मा आपकी रील यूज करती है तो उस पर क्या होता है, धागा लिपटा होता है, राइट। तो धागे को लपेटना तो रीलिंग होता है। तो यानी कि कोकून्स को जब हम गर्म करते हैं, बॉईल करते हैं या सन के अंडर रखते हैं, तो वहाँ से सिल्क को ऑब्टेन कर लिया जाता है, सिल्क फाइबर को, और उसकी रीलिंग कर ली जाती है, कलेक्ट कर लिया जाता है। And the process of unwinding silk from cocoon, यानी कि कोकून से सिल्क को निकाल लेना, वही रीलिंग होता है। Then the spinning of silk fibre from thread is done. उसके बाद स्पिनिंग कर ली जाती है थ्रेड की, यानी कि कलेक्ट कर लिया जाता है इसको। And the silk thread obtain are woven into desired cloth. और उसके बाद सिल्क जो थ्रेड होता है उसको आप किस तरह का डिज़ायर अपनी मर्जी से उसको फिर क्लोथ में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो स्टूडेंट ये था हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, सिल्क का कैसे डेवलपमेंट होती है, क्या प्रोसेस होता है।